नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल HOTSPOT LEARNING पर। मैं प्रशांत वर्मा लेकर हाजिर हूं आप सभी के लिए micro microwave and radar engineering का एमसीक्यू पार्ट 10। इससे पहले हम लोग microwave and radar engineering MCQ part 9 तक डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप सभी ने उन वीडियो को नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में आपको microwave and radar engineering की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से आप देख सकते हैं। अभी तक जो हम लोग डिस्कस कर रहे थे microwave एंड Radar Engineering या फिर कोई भी सब्जेक्ट से रिलेटेड जो इलेक्ट्रॉनिक्स में है, इलेक्ट्रिक में मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स या अदरवाइज जो कंपलसरी सब्जेक्ट उसमें से हर एक वीडियो हम लोग पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन डिस्कस करते थे। लेकिन आज की इस वीडियो में तथा जो हम प्रीवियस वीडियो अपलोड किए हैं वायरलेस एंड मोबाइल कम्युनिकेशन में, उसमें पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन डिस्कस करना शुरू किए हैं, क्योंकि एग्जाम काफ़ी नियरेस्ट आ चुके हैं। तो इस कोशिश यही करते हैं कि जल्दी जल्दी हम लोग जितने एमसीक्यू कवर कर सकें उतने एमसीक्यू कवर कर लें। ठीक, तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग कितने एमसीक्यू डिस्कस करेंगे, पच्चीस एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। इससे पहले वाले सभी में हम पंद्रह पंद्रह एमसीक्यू डिस्कस किए। अगर आप सभी ने उन वीडियो नहीं देखे तो प्लीज़ उन सभी वीडियो को देखें, क्योंकि उसमें एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए गए हैं और उसमें थोड़ा एनालिसिस भी किया गया, यानी कि उसकी डिटेल जानकारी भी दी गई है। लेकिन अब इस वीडियो में हम लोग थोड़ा शॉर्ट वे में चलेंगे, क्योंकि क्वेश्चन ज़्यादा रहेंगे। अगर हम उसको डिटेल में जानकारी लेने की कोशिश करेंगे तो काफ़ी लंबा वीडियो बन जाएगा, जिससे आप लोग उसे देख भी नहीं पाएंगे, तो हमारे वीडियो बनाने का कोई मकसद नहीं रह जाएगा। अगर आप उसे देखेंगे नहीं तो आपको जानकारी भी नहीं मिलने वाली है। तो इसलिए हम ज़्यादा डिटेल में ना जाके क्वेश्चन और उसका आंसर ही जानेंगे। अगर किसी क्वेश्चन में हमें लगेगा कि हाँ इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको बता दिया जाए, तो वहाँ पे डिस्कस कर लेंगे, अदरवाइज क्वेश्चन एंड आंसर के बाद हम करेंगे। ठीक, तो आज का वीडियो जो हमारा है एमसीक्यू पार्ट 10 है। इससे पहले हम 9 वीडियो अपलोड किए हैं, आप उन सभी वीडियो को जरूर देखें। ठीक, तो आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, पहला क्वेश्चन हमारा दिया गया है satellite communication has a number of components, यानी उपग्रह संचार में कितने घटक होते हैं, कितने नंबर होते हैं। ठीक, तो पहला ऑप्शन क्या दिया गया, ए ऑप्शन 1 दिया गया, बी ऑप्शन दिया गया 2, सी ऑप्शन दिया गया 3 और डी ऑप्शन दिया गया 4। तो जो क्वेश्चन नंबर 1 है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर बी हो जाएगा 2, यानी कि सैटेलाइट कम्युनिकेशन में टू नंबर, टू नंबर होते हैं, किसके कंपोनेंट के 2 नंबर होते हैं। ठीक, 2 कंपोनेंट्स में यूज़ किए जाते हैं। ठीक, जो सैटेलाइट कम्युनिकेशन होता है उसमें 2 कंपोनेंट्स यूज़ किए जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ए जो है उसका राइट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर बी हो जाएगा इस राइट आंसर। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number 2। Next question, question number 2 दिया गया है DTH in DTH satellite equipment stand for, यानी कि जो डीटीएच उपग्रह है, उपकरण डीटीएच का अर्थ क्या होता है, यानी कि कुल मिला के डीटीएच का फुल फॉर्म क्या होता है। तो इसके ऑप्शन क्या दिए हैं, पहला ऑप्शन है डायरेक्ट टू होम, दूसरा ऑप्शन दिया डायरेक्शन टू होम, तीसरा ऑप्शन दिया डिटेक्शन टू होम और चौथा ऑप्शन दिया ऑल ऑफ द एबव। तो क्वेश्चन नंबर 2 है इसका राइट आंसर क्या होगा, हमारा आंसर नंबर ए हो जाएगा, direct to home is right answer हो जाएगा। ठीक, आई होप आपको पता होगा इसका फुल फॉर्म क्या होता है, डीटीएच का डायरेक्ट टू होम होता है। क्वेश्चन नंबर 2 का राइट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर ए हो जाएगा, direct to home is right answer. ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number 3। Question number 3 क्या दिया गया है, which of the following first arti-, artificial satellite, यानी कि निम्न में से कौन सा पहला कृत्रिम उपग्रह कौन सा है। ठीक, तो पहला ऑप्शन दिया स्पुतनिक, दूसरा ऑप्शन दिया G S A T seventeen, तीसरा ऑप्शन दिया जी एस ए टी नाइनटीन और चौथा ऑप्शन दिया गया I R N S S one H. तो जो क्वेश्चन नंबर थ्री इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर ए हो जाएगा स्पुतनिक। जो स्पुतनिक है इसको स्पुतनिक वन भी कहा जाता है क्योंकि सबसे पहले यही लॉन्च किया गया था, ठीक। तो जो सबसे पहला कृत्रिम उपग्रह है कौन सा, स्पुतनिक है, ठीक। आप लोग कमेंट करके बताइए किस देश ने स्पुतनिक लॉन्च किया था, यानी कि किस देश का सैटेलाइट था, ठीक। आप लोग कमेंट करके बताइएगा सैटेलाइट जो स्पुतनिक उपग्रह सबसे पहले लॉन्च किया गया था ये किस कंट्री द्वारा लॉन्च किया गया था, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर क्या होगा हमारा, ए हो जाएगा स्पुतनिक। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number four. Question number four दिया गया है does the satellite retransmit the signal to the earth station after amplifying. तो क्वेश्चन नंबर यानी कि क्या दिया गया है, ए, क्या उपग्रह एम्पलीफाई के बाद सिग्नल को अर्थ स्टेशन तक भेजता है। तो इसके ऑप्शन जो दिए, पहला ऑप्शन दिया यस, दूसरा ऑप्शन दिया नो, तीसरा ऑप्शन दिया डिपेंड्स ऑन क्लाइमेट। तो डिपेंड्स ऑन क्लाइमेट पे नहीं होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए हो जाएगा यस, यानी कि जो सैटेलाइट होता है सैटेलाइट होता है वो एम्पलीफाइंग करने के बाद वो जो सिग्नल होते हैं उसको पृथ्वी की ओर भेज देता है, यानी कि जो अर्थ पे बेस स्टेशन होते हैं वहाँ पे भेजता है। तो जो क्वेश्चन नंबर ए हो जाएगा ये राइट आंसर हो जाएगा, दिया गया स्टेटमेंट इज ट्रू होगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number five. Question number five क्या दिया गया है, in which year Sputnik one artificial satellite was launched, यानी कि स्पुतनिक वन कृत्रिम उपग्रह किस वर्ष प्रक्षेपित किया गया था। तो इसके ऑप्शन क्या दिए, पहला ऑप्शन दिया उन्नीस सौ सत्तावन, दूसरा ऑप्शन दिया उन्नीस सौ अट्ठावन, तीसरा ऑप्शन दिया उन्नीस सौ साठ और चौथा ऑप्शन दिया उन्नीस सौ छप्पन। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर ए हो जाएगा उन्नीस सौ सत्तावन इज राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। जो स्पुतनिक वन जो पहला उपग्रह था तो उसको लॉन्च कब किया गया था, उन्नीस सौ सत्तावन में लॉन्च किया गया था। आप लोग कमेंट करके बताइए जाएगा कि स्पुतनिक वन जो लॉन्च किया था किस कंट्री द्वारा लॉन्च किया गया था, ठीक। इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइएगा। तो वो option number A is right answer हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number six. Question number six क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है नासा स्टैंड फॉर, यानी कि नासा का फुल फॉर्म क्या होता है। इसका मतलब ये हुआ, नीचे क्या लिखा है इस पर मत जाइए, नासा का फुल फॉर्म क्या होता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है इसका ऑप्शन जो दिया गया है नेशनल ऑटो स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन, दूसरा ऑप्शन दिया national aeronautics and space administration, तीसरा option net aeronautics and space administration, चौथा option national aeronautics and satellite administration. तो क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर बी हो जाएगा क्या, national aeronautics and space administration. तो क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, आंसर नंबर बी हो जाएगा national aeronautics and space administration. क्या हो जाएगा नासा का full form, national aeronautics and space administration. NASA कहाँ पे स्थित है, नासा स्थित है यूएस में। कब इसकी स्थापना हुई थी, उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन में यूएस में, यानी यूनाइटेड स्टेट में इसकी स्थापना हुई थी। तो ये भी साथ में याद कर रहे हैं ना कि नासा कहाँ पे स्थित है, यूनाइटेड स्टेट में स्थित है। कब इनका अब इस मतलब कब इनका स्थापना हुआ था, उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन में हुआ था। और इसका फुल फॉर्म क्या होता है, national aeronautics and space administration होता है, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर क्या होगा, answer number B is right answer होगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर seven. Question number seven क्या दिया गया है? Next question question number seven दिया गया है, which of the following are the example of nature natural satellite, यानी कि निम्न में से कौन सा प्राकृतिक उपग्रह का उदाहरण है। तो पहला ऑप्शन क्या दिया, सन दिया गया है, दूसरा ऑप्शन मून दिया गया, तीसरा ऑप्शन प्लेनेट दिया गया, चौथा option all of the above दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा हमारा आंसर नंबर बी हो जाएगा मून, यानी कि चंद्रमा ही उपग्रह है। कई कई को जहाँ से हमें क्वेश्चन लिए वहाँ पे भी ये लिखा है कि जो ऑल ऑफ द एबव इसका राइट आंसर होगा, लेकिन नहीं होगा क्योंकि सन हमारा उपग्रह है ही नहीं, सन आप अपने आप में एक ग्रह है, ठीक। तो जिसका राइट आंसर होगा आंसर में बी हो जाएगा, मून इज राइट आंसर होगा, ठीक। यानी कि जो मून है वो नेचुरल उपग्रह है, किसका उपग्रह है, पृथ्वी का उपग्रह है, ठीक। तो क्योंकि पृथ्वी को चक्कर लगाता रहता है, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो राइट आंसर होगा हमारा answer number B is right answer होगा मून, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number eight. Question number eight क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर एट लिखा गया है satellite are classified into types, यानी उपग्रह को कितने वर्गीकरण में बांटा गया है। तो इसके ऑप्शन क्या दिया है, A nine, B ten, C दिया गया एट और डी दिया गया है बारह। यानी कि जो क्वेश्चन नंबर एट है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, आंसर नंबर ए हो जाएगा नाइन, नाइन उपग्रहों में बांटा गया, ठीक। तो सेटेलाइट जो क्लासीफाइड किया गया है कितने भागों में क्लासीफाइड किया गया है, नौ भागों में क्लासीफाइड किया गया। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो राइट आंसर होगा हमारा आंसर नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर नौ, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number nine. Question number nine क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर नाइन दिया गया है a communication satellite is a satellite, यानी कि एक संचार उपग्रह एक उपग्रह है। पहला ऑप्शन क्या दिया, आर्टिफिशियल सैटेलाइट, दूसरा ऑप्शन दिया नेचुरल सैटेलाइट, तीसरा ऑप्शन मैन मेड सैटेलाइट, चौथा ऑप्शन दिया आइदर ए और बी सी। तो जो क्वेश्चन नंबर नाइन है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर, यानी आइदर ए एंड सी। तो वह कम्युनिकेशन सैटेलाइट होता है या तो फिर आर्टिफिशियल होता है या फिर मैन मेड सैटेलाइट होता है, दोनों एक ही चीज़ होती है, आर्टिफिशियल और मैन मैन मेड सैटेलाइट होता है। और जो नेचुरल सैटेलाइट होता है वो कम्युनिकेशन सिस्टम नहीं कर सकता, यानी कम्युनिकेशन सैटेलाइट वो नहीं होता, क्योंकि उसके बाद इक्विपमेंट कौन लगाने जाएगा, ट्रांसमीटर, रिसीवर, एंटीना, जितना कुछ फलाना ढिमकाना है वो वहाँ कौन लगाने जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो राइट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी हो जाएगा, आइदर ए और सी, ठीक, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number ten. Question next question question number ten दिया गया है transmitting antenna has which of the following parameter as a basic requirement, यानी कि जो संचारण एंटीना होता है यानी जो ट्रांसमिटिंग एंटीना होता है उसमें बेसिक रिक्वायरमेंट के रूप में निम्न में से कौन सा पैरामीटर है। तो पहला ऑप्शन दिया साइड लोब्स आर लो, दूसरा ऑप्शन दिया एफिशिएंसी इज हाई, तीसरा ऑप्शन दिया high S N R value और चौथा ऑप्शन दिया लो एस एन आर वैल्यू। तो जो क्वेश्चन नंबर टेन दिया गया इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर बी हो जाएगा, एफिशिएंसी इज हाई होना चाहिए, ठीक। जो बेसिक रिक्वायरमेंट है क्या है, efficiency is high, B B answer is right answer हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number eleven. Question number eleven क्या दिया गया है, which of the following is the correct statement of the isotropic radiation, यानी कि समदैशिक यानी आइसोट्रोपिक रेडिएशन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो पहला ऑप्शन दिया it is the point source of radiator, दूसरा ऑप्शन दिया it radiator uniformly in and directional और तीसरा ऑप्शन दिया मेंटेन्स द यूनिफॉर्म इंटेंसिटी और चौथा ऑप्शन दिया ऑल ऑफ द एबव. तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर हो जाएगा डी, यानी कि all of the above is right answer हो जाएगा, ठीक। क्या हो जाएगा, all of the above is right answer हो जाएगा, डी इज राइट आंसर, ठीक। आइसोट्रोपिक रेडिएशन में क्या क्या होता है, ये जो सभी ऑप्शन जो दिए गए हैं ये सभी राइट आंसर हो जाएंगे, तो डी इज राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह क्या दिया गया है, what is the shape of isotropic radiation when observed in three D, यानी कि थ्री डी को देखे जा देखे जाने पर आइसोट्रोपिक विकिरण का आकार होता है। तो पहला ऑप्शन क्या दिया, डाउटनेट शेप्ड, दूसरा ऑप्शन दिया फिगर ऑफ एट, तीसरा ऑप्शन दिया गया है स्फेरिकल, और चौथा ऑप्शन दिया गया है यानी डी ऑप्शन सर्कल। तो जो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व दिया इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा answer number A is right answer होगा, doughnut shaped is right answer होगा, ठीक। क्या होगा, doughnut shaped is right answer. Question number बारह का राइट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number thirteen. Question number thirteen क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है what is the shape in isotropic radiation when observed in two D, यानी कि हम टू डी से जब देखते हैं तो आइसोट्रोपिक विकिरण का आकार कैसा होता है। तो इस, इसके ऑप्शन जो दिए गए हैं, पहला ऑप्शन दिया डाउटनट शेप्ड, दूसरा ऑप्शन दिया गया फिगर ऑफ एट, तीसरा ऑप्शन दिया स्फेरिकल, चौथा ऑप्शन दिया सर्कल। तो जो टू डी पे देखने पे मिलता है वो क्या मिलता है हमें, क्या होता है right answer, answer number B हो जाएगा, figure of eight is right answer होगा, ठीक। जब हम टू डी से देखते हैं किसको, आइसोट्रोपिक विकिरण को, तो किस प्रकार दिखाई देता है, फिगर ऑफ एट दिखाई देता है। और जब जब थ्री डी में देखते हैं तो कैसा दिखाई देता है हमें, डाउटनट शेप्ड दिखाई देता है, यानी एज राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बारह का, और क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर हो जाएगा answer number B is right answer हो जाएगा, ठीक, answer number B is right. Next question बढ़ते हैं question number fourteen. Question next question question number चौदह दिया गया है, what is the gain factor of an isotropic radiator in all direction, यानी कि सभी दिशाओं में एक समदैशिक रेडिएटर का लाभ क्या कारक होता है, लाभ यानी कि जो गेन फैक्टर होता है ऑल डायरेक्शन में क्या होता है। पहला ऑप्शन क्या दिया गया है, ए दिया, ए ऑप्शन दिया गया वन, बी ऑप्शन दिया जीरो, सी ऑप्शन दिया गया है इनफाइनाइट, और डी ऑप्शन दिया जीरो डेसिबल। तो जो फैक्टर होता है उसका तो मात्रक डेसिबल होता है। तो क्वेश्चन नंबर चौदह दिया, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर ए हो जाएगा, वन इज राइट आंसर होगा, ठीक। जो चौदह है इसका राइट आंसर क्या होगा, वन हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number fifteen. Question number fifteen क्या दिया गया है, how many ways a beam pattern can be represented in isotropic radiation, यानी कि आइसोट्रोपिक रेडिएशन में बीम पैटर्न कितने प्र, कितने तरीकों से दर्शाया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर क्या दिया गया है, टू दिया गया पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन फोर दिया गया, तीसरा ऑप्शन थ्री दिया गया, चौथा ऑप्शन फाइव दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन इसका राइट आंसर जो हो जाएगा हमारा आंसर नंबर बी हो जाएगा, फोर इज राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। क्या हो जाएगा, बी इज राइट आंसर हो जाएगा, फोर इज राइट आंसर, ठीक। पंद्रह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number sixteen. Question number sixteen क्या दिया गया है, एन आइसोट्रोपिक रेडिएशन इज, यानी कि एक समदैशिक आइसोट्रोपिक विकिरण होता है। पहला ऑप्शन क्या दिया गया है, it it is a point source of radiation. दूसरा ऑप्शन दिया it radia it radiates uniformly in all direction. तीसरा ऑप्शन दिया it have a uniform intensity. चौथा ऑप्शन दिया ऑल ऑफ द एबव। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, आंसर नंबर डी हो जाएगा, all of the above is right answer हो जाएगा, ठीक, all of the above is right answer हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number seventeen. Question number seventeen क्या दिया गया है, which of the following is the example of isotropic radiation, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा आइसोट्रोपिक रेडिएशन का उदाहरण है। तो पहला ऑप्शन क्या दिया गया पॉइंट सोर्स, दूसरा ऑप्शन दिया गया ऑल डायरेक्शन सोर्स, तीसरा ऑप्शन दिया गया बाई डायरेक्शनल सोर्स, चौथा ऑप्शन दिया both of A and B, ठीक, बोथ ए एंड बी। तो क्वेश्चन नंबर जो सेवनटीन है इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर ए हो जाएगा, right answer point source is right answer हो जाएगा, ठीक, क्या हो जाएगा पॉइंट सोर्स। जो हमारा आइसोट्रोपिक रेडिएशन होता है या रेडिएटर होता है उसका जो एग्जाम्पल होता है क्या होता है, पॉइंट सोर्स होता है, ए इज राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number eighteen. Question number eighteen क्या दिया गया है, which of the following is the unit of beam area, यानी निम्नलिखित में से कौन सा बीम एरिया का इकाई है। पहला ऑप्शन वाट दिया गया, दूसरा ऑप्शन हावर दिया गया, तीसरा ऑप्शन डिग्री दिया गया, चौथा ऑप्शन दिया गया सेंटीमीटर। तो क्वेश्चन नंबर एटीन का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर ए हो जाएगा, वाट इज राइट आंसर हो जाएगा, ठीक, क्या हो जाएगा वाट इज राइट आंसर, क्योंकि जो बीम एरिया होती है उसकी जो आप एरिया से तो मीटर सेंटीमीटर में चल रहे होंगे कि इसका एरिया या सेंटीमीटर होगा, लेकिन ऐसा नहीं है, जो हमारा ऑप्शन दिया गया है ए इज राइट आंसर हो जाएगा वाट, ठीक। I hope question number eighteen आपका क्लियर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number nineteen. Question number nineteen क्या दिया गया है, beam efficiency is termed as, यानी कि बीम एफिशिएंसी जो होता है उसका टर्म क्या होता है, क्या कहा जाता है। तो पहला ऑप्शन क्या था maximum radiated energy of a beam, दूसरा ऑप्शन दिया मिनिमम लॉसेज, तीसरा ऑप्शन दिया ए एंड बी बोथ, और चौथा ऑप्शन दिया मैक्सिमम लॉसेज। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन जो दिया इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा आंसर नंबर सी हो जाएगा, ए एंड बी बोथ, यानी कि maximum radiation energy in of a beam, और बी ऑप्शन क्या दिया minimum losses is a right answer हो जाएगा किसका, नाइनटीन क्वेश्चन का सी इज राइट आंसर होगा, ठीक, A and B is right answer हो जाएगा बोथ, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का राइट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर सी हो जाएगा, A and B is right answer. Next question बढ़ते हैं question number twenty. Question number twenty क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कहा गया है antenna can be polarised in ways, यानी एंटीना को कितने तरीके से पोलराइज किया जा सकता है। तो पहला ऑप्शन क्या दिया वन, दूसरा ऑप्शन दिया टू, तीसरा ऑप्शन थ्री, चौथा ऑप्शन दिया फोर। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी दिया गया, यानी बीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर ए हो जाएगा एक प्रकार से, ठीक, क्या हो जाएगा ए इज राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस का राइट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर ए हो जाएगा वन, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number twenty one. Question number twenty one क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन कह रहा है what is the formula of first null beam width, यानी कि एफ एन बी डब्ल्यू का फार्मूला क्या होता है। तो इसका पहला ऑप्शन दिया क्या दिया गया है, A F N B W is equal to two H P B W, दूसरा ऑप्शन दिया F N B W equal three P H B W, तीसरा ऑप्शन दिया F N B W equal to H P B W और चौथा ऑप्शन दिया F N B W equal to five H P B W. ठीक, तो जो क्वेश्चन नंबर इक्कीस इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, आंसर नंबर ए हो जाएगा, F N B W is equal to two P H B W is right answer हो जाएगा। आप लोग कमेंट करके बताइएगा जो एच पी बी डब्ल्यू इसका फुल फॉर्म क्या होता है। ठीक, कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट कीजिएगा एच पी बी डब्ल्यू का फुल फॉर्म क्या होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं, question number twenty two. Question number twenty two दिया गया है antenna used which type of energy wave to communicate information, यानी कि जो एंटीना होता है वो कम्युनिकेशन इन्फॉर्मेशन के लिए किस प्रकार की एनर्जी यूज करता है। तो पहला ऑप्शन दिया गया है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एनर्जी, दूसरा ऑप्शन दिया है यूवी एनर्जी वेव, तीसरा ऑप्शन है वाइट वेव एनर्जी, चौथा ऑप्शन है रेडियो वेव एनर्जी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू दिया गया, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, आंसर नंबर ए हो जाएगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एनर्जी। कौन सा वेव एनर्जी यूज करता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एनर्जी, क्योंकि जो एंटीना होता है हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पे ही कार्य करता है। ठीक, तो question number A is right answer हो जाएगा बाईस नंबर का। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number twenty three. Question number twenty three क्या दिया गया है, next question question number twenty three दिया गया है an electromagnetic wave has how many fields, यानी एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक विद्युत चुंबकीय तरंग में कितने क्षेत्र होते हैं। तो इसका ऑप्शन जो दिया गया पहला ऑप्शन टू, दूसरा ऑप्शन थ्री, तीसरा ऑप्शन फोर, चौथा ऑप्शन फाइव दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री इसका राइट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर ए हो जाएगा टू। कौन कौन से होते हैं, एक आइसोट्रोपिक मीडियम होता है, एक होमोजीनियस मीडियम होता है। तो question number two is right answer हो जाएगा, दो ही क्षेत्र होते हैं किसमें, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में। ठीक, तो जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर ए हो जाएगा, होमोजीनियस एंड आइसोट्रोपिक दो फील्ड होते हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number twenty four. Question number twenty four क्या दिया गया है, which of the following are the applications of wire antenna, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा वायर एंटीना का अनुप्रयोग है। पहला ऑप्शन क्या दिया गया है, बिल्डिंग्स, दूसरा ऑप्शन दिया शिप्स, तीसरा ऑप्शन दिया ऑटोमोबाइल, चौथा ऑप्शन दिया ऑल ऑफ द एबव. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर डी हो जाएगा ऑल ऑफ द एबव, यानी कि जो वायर्ड एंटीना होता है वो हर जगह यूज किया जाता है, बिल्डिंग में भी यूज किया जाता है, शिप्स में भी यूज किया जाता है, ऑटोमोबाइल्स में भी यूज किया जाता है, और all of the above is right answer हो जाएगा। ठीक, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का राइट क्या होगा, आंसर नंबर डी हो जाएगा right, all of the above. Next question बढ़ते हैं question number twenty five. Question number twenty five क्या दिया गया है, which of the following are the example of the reflector antenna, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा परावर्तक एंटीना का उदाहरण है। तो पहला ऑप्शन क्या दिया पैराबोलिक रिफ्लेक्टर, दूसरा ऑप्शन दिया कॉर्नर रिफ्लेक्टर, तीसरा ऑप्शन दिया हॉर्न एंटीना, चौथा ऑप्शन दिया गया all both A and B. ठीक, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव जो दिया गया उसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर डी हो जाएगा, both A and B is right answer हो जाएगा, यानी कि जो हमारा रिफ्लेक्टर एंटीना होता है उसका जो एग्जांपल दिया गया है कौन कौन सा पैराबोलिक रिफ्लेक्टर होता है और कॉर्नर रिफ्लेक्टर होता है, यानी both A and B is right answer हो जाएगा किसका, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन का। ठीक, आई होप आपको 25 नंबर क्वेश्चन क्लियर होगा। आशा करते हैं आज के जितने क्वेश्चन हम लोग डिस्कस किए हैं 25 के 25 क्वेश्चन आपके क्लियर होंगे। लेकिन तब भी अगर किसी क्वेश्चन में आपको डाउट या प्रॉब्लम है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दीजिएगा, हम उसको ज़रूर सीरियसली लेंगे। तो आपसे यही निवेदन है कि अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करें, चैनल सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। साथ ही में अगर आपको इस पीडीएफ की ज़रूरत है तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर ले, वहाँ पे आपको पीडीएफ तथा वीडियो को प्रॉपर नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। तो प्लीज़ टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। और अपने साथियों के साथ वीडियो शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जा रहे हैं जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ उनको भी इस वीडियो के बारे में तथा इस इन्फॉर्मेशन के बारे में ज़रूर शेयर करें, ठीक। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो इस वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।